Hello friends, welcome back to my YouTube channel. तो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं nadaan parrinde। तो फ्रेंड्स, आप आगे देखेंगे कि मेहर इकबाल की फ़ोटो लेकर के बहुत इमोशनल हो जाती है। वो कहती है कि तुम मुझसे दूर क्यों गया। मेहर फ़ोटो देखकर बहुत रोती है। इधर बेबे उसे देख रही होती है। मेहर इतना रोती है कि वो अपने प्यार को बहुत याद कर रही होती है, याद कर कर के बहुत रोती है। इधर बेबे आ जाती है। बेबे मेहर को गले लगा लेती है। हाँ, और वो तुझसे इतना प्यार करता है तो तू समीर के बारे में सोचना, इकबाल तुझे छोड़ के चला गया, इकबाल को भूल जा बेटा, वो नहीं आने वाला अब। और मेहर कहती है मैं कैसे भूल जाऊँ, मैं उससे प्यार करती हूँ। बेबे कहती है कि तू समीर में अपना इकबाल देखना, तू समीर में ही अपना इकबाल देख, वो भी तुझसे कितना प्यार करता है ना, और तेरे लिए वो क्या कुछ नहीं करता। अब तूने प-, देखा था पहले वो तेरे लिए क्या कुछ नहीं करता था, तेरी सिर्फ एक हंसी के लिए वो सब कुछ कर जाता। और तू याद करना समीर का प्यार। और फिर मेहर रोने लगती है। मेहर बेबे से कहती है कि बेबे मैं इकबाल से प्यार करती हूँ, जब इकबाल यहाँ पर आया मैंने तब उससे प्यार से बहुत प्यार करती हूँ, सच्चा प्यार करती हूँ, अब मुझसे समीर से मैं प्यार नहीं कर पाऊँगी। लेकिन बेबे बार बार कहती है। तो मेहर कहती है बेबे तू चाहती तो इकबाल को रोक सकती थी, लेकिन तू समीर से ज़्यादा प्यार करती, इसलिए तूने इकबाल को जाने दिया। है कि मैं एक से ज़्यादा एक से कम, हाँ इतना ज़रूर है कि समीर मेरे साथ रहा तो मुझे उससे थोड़ा लगाव ज़्यादा है। इधर बेबे बार बार समझाती है कि तू समीर से प्यार करना, बेबे चाहती है मेहर तू समीर से प्यार कर और वही तेरी ज़िंदगी में सब कुछ करेगा, तेरे लिए तेरा साथ देगा। लेकिन मेहर कहती है बेबे मैं क्या करूँ, मैं सिर्फ इकबाल से ही प्यार करती हूँ, मैं उसका इंतज़ार करूँगी, मुझे पता है कि वो ज़रूर आएगा, अपनी मेहर के पास वो लौट के ज़रूर आएगा। बेबे मैं तेरे आगे हाथ जोड़ती हूँ, मुझसे तू ये ज़बरदस्ती वाला प्यार मत करवा, मैं समीर से प्यार नहीं करती, मैं इकबाल से प्यार कर। सोचा था मैं अपने पिंड वापस लौटूंगा, अपने मुल्क वापस लौटूंगा तो मेरा प्यार मेरा इंतज़ार कर रहा होगा, मेरी मेहर। लेकिन यहाँ आकर सब बदल गया, कुछ भी नहीं रहा पहले जैसा, मेरा प्यार मेरा नहीं रहा। फिर इधर आकर वो घर में अपने ले-, बिस्तर पर लेटा होता, बेबे आती है, देखती है कि समीर अपने बिस्तर पे लेटा है, वो आंखों में आंसू लिए होती है, लेकिन वो समीर के पास आती है तो अपने आंसू पोंछ लेती है। इधर समीर आंसू पोंछ लेता है। बेबे कहती है कि चल समीर रोटी खा ले, लेकिन समीर कहता है मुझे भूख नहीं है बेबे, तू जा। बेबे कहती है कि तू चल ना, रोटी खा ले प्लीज़, चल ना। तो फिर समीर कहता है कि अच्छा तू चल मैं आता हूँ। लेकिन बेबे कहती है कि तू चल, मैंने कितने दिनों से तेरा इंतज़ार किया, तूने अपनी बेबे के हाथों से रोटी नहीं खाई ना, मैं बहुत समय से इंतज़ार करती, आज वो समय आ गया है, चल ना। और फिर दोनों को ले जाती है। फिर समीर रोटी खाने के लिए बैठता है डाइनिंग टेबल पे और बे-, मेहर भी बैठी होती है। बेबे दोनों को खाना लगाती है, मेहर खोई हुई सी होती है, इधर समीर भी।
बेबे कहती है, देख मैंने तेरी पसंद का खाना बनाया है। और इधर मेहर और समीर की थाली लगाती है और फिर उन दोनों से वो बात करती है। वो सोचती है ये दोनों तो ऐसे ही बैठे रहेंगे। वो कह, कहती है तुम दोनों कैसे खोए खोए से हो, दोनों लोग एक दूसरे से बात करो ना, पहले तो तुम दोनों लोग चुप ही नहीं रहते थे, कितना बोलते थे। और फिर बेबे मेहर और समीर दोनों को उनकी पुरानी बातें याद कराती है कि कैसे समीर मेहर के लिए फिल्म की टिकट लेने गया था और फिर वहाँ से लाल पीला होके आया और फिर मेहर को याद दिलाता है कि वो जब तेरे बाबूजी तुझको पेपर देने के लिए परमिशन नहीं दे रहे थे तो ये समीर ही था, लड़ झगड़ के तुझे वहाँ पर पेपर देने के लिए ले गया था। और फिर कैसे समीर को मधुमक्खी ने काट लिया था। फिर वो दोनों लोगों को वो पुरानी बातें याद दिलाती है। फिर मेहर और समीर दोनों लोग उन बातों को सोचने लगते हैं, उन बातों के बारे में याद करते हैं और दोनों के चेहरे पर स्माइल आ जाती है। फिर दोनों लोग एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगते हैं। बेबे देखती है कि दोनों को पुरानी बातें याद दिलाकर अच्छा किया उसने, और बेबे उन दोनों को पुरानी बातें याद दिलाती है तो दोनों लोग बहुत खुश हो जाते हैं और एक दूसरे को देखकर मुस्कुराने लगते हैं। बेबे कहती है याद करो तुम लोग पहले कितनी मस्तियाँ करते थे।